नमस्कार दोस्तों आज 9 मईए है मंगलवार का दिन है और आज के दिन चंद्रमा धनो राशी में संचार करते हुए रात के समय मकर राशी में गोचर कर जाएंगे आज का दिन राशी चक्र की सभी राशी के लिए कैसा रहने वाला है आए जानते हैं नेश राशीत आज के दिन भाग्या भाव में चंद्रमा के होने से आपको आर्थिक लाव हो सकता है पारिवारिक जीवन में पता के साथ आप अच्छा समय बिताएंगे और उनसे आपको अच्छी सीख भी मिल सकती है जीवन साती के साथ यदि कोई अनबन हुई थी तो वो भ खत्म हो सकती है विर्शब राशीत आज तलाभुना भोजन करना आपकी सेहत को बिगाड़ सकता है इसलिए स्वाद के लिए नहीं बलकि सेहत के लिए भोजन करें आज बीते समय में किया गया निवेश आपको लाब दिला सकता है पारिवारिक जीवन में मिलाजुला माहौ मिथुन राशी जीवन साती के साथ मूवी देखने या कहीं घूमने जाने का प्लान आप कर सकते हैं कारोबार करते हैं तो आज अचानक से धनलाब की स्थिति बन सकती है सामाजिक स्थर पर आपकी छवी में भी आज के दिन सुधार देखने को मिल सकता है करक राशी अपने वजए से दिक्कते आई थी तो आज के दिन वो दूर हो सकती हैं लव पार्टर के साथ रोमेंटिक पला बिता सकते हैं इस राशी के विद्यार्थी आज काम से ज्यादा खेल कूद करते नजर आएंगे कन्याराशी माता के सहयोग से आपके बिगड़ते काम भी आज के दिन बन सकते हैं परिवार में प्रॉपर्टी को लेकर कोई विवाद चल रहा था तो उसका हल आपको मिल सकता है आज के दिन आपके आत्म रुश्वास में भी विर्दी देखने को मिलेगी तुला राशी सामाजी के स्तर पर आप अपनी बातों के जादों से लोगों को अपनी और आकर्शित कर सकते हैं यदि गायन वादन या लेखन करते हैं तो आज की दिन आपकी कोई रचना सोशल मेडिया पर धमाल मचा सकती है विर्षिक राशी पैतरक संपत्ति को लेकर किसी तरह की बाचीद घर के लोगों के साथ आप कर सकते हैं अपनी बातों को दूसरों के सामने रखने से पहले आपको सोच विचाराज अवश्य करना चाहिए निवेश करना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ कर कर रहें नहीं तो आपकी परिशाने का कारण बन सकते हैं इस राशी के परिजनों से उनके बच्चे किसी चीज की मांग भी आज के दिन कर सकते हैं. शाम के समय अपने घर के लोगों के साथ बीते समय की बातों करके आपको अच्छा महसूस होगा कुम राशी बीते समय में कही निवेश किया तो आज की दिन उससे आपको लाब मिलने की संभावना है बड़े भाय भेनों के साथ अच्छा समय बिताने का भी मौका मिलेगा जॉब में अगर आप परिवर्तन करने का विचार बना रहे थे तो आज की दिन आपको कोई अच्छी जॉब मिल सकती है मीन राशी इस राशी के का पार्ट करते हैं तो आपके जीवन की से भी परिशानियां दूर होने लगती हैं और हनुमान जी के आशिरवाद से आपका स्वास्ते भी बहतर होता है उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको हमारे द्वारा दी गई है जानकरी पसंद आई होगी ऐसी ही रोजक जानकरिय के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखके रहें अन्वीटी लाइफ हमस्कार